हेलो स्टूडेंट्स, इस video के अंदर हम लोगों ने जो क्वेश्चन कंसीडर किया, अगेन ये एक वाइब्रेशन का क्वेश्चन है। इस क्वेश्चन के अंदर बेसिकली ये क्वेश्चन हमसे पूछा गया था GATE 2004 के अंदर। इस क्वेश्चन के अंदर अगर हम लोग देखें तो हमें कैंटिलीवर बीम दी गई है और इस बीम के बारे में अगर मैं थोड़ा सा ऑब्जर्व करूं, लाइक क्वेश्चन के अंदर गिवन डेटा और क्या क्या अवेलेबल है हमारे पास में। सबसे पहले बोला गया है एक मास यहाँ पर अवेलेबल है ट्वेंटी के जी, तो बेसिकली ये वो मास है ट्वेंटी के जी। यहाँ पर जो कैंटिलीवर बीम दी गई है उसका क्रॉस सेक्शन दिया गया हमें 25 क्रॉस 25, मतलब ये एक स्क्वायर क्रॉस सेक्शन वाली कैंटिलीवर बीम है। इसके साथ में कैपिटल ई स्टील भी हमारे पास में अवेलेबल है 200 गीगा पास्कल। क्वेश्चन के अंदर हमसे पूछा गया है यहाँ पर damping constant of the damper. अब देखो डैम्पिंग कांस्टेंट हमसे पूछा गया है। अब ये डैम्पिंग कांस्टेंट किस कंडीशन में पूछा गया है, देखो स्टेटमेंट को क्लियरली पढ़ेंगे। If the lateral vibration of this system is critically damped using viscous damper. Critically damped की बात हो रही है, मतलब सीसी की वैल्यू हमसे पूछी गई है। लेटरल वाइब्रेशन मतलब कुछ इस तरीके से यहाँ पर वाइब्रेशन हो रहा होगा। तो बेसिकली अगर सीसी की वैल्यू हमसे पूछी गई है तो हमें पता होना चाहिए कि इनके बेसिक रिजल्ट्स क्या होते हैं। बेसिक रिजल्ट्स अगर हमारे पास में अवेलेबल है तो ये क्वेश्चन काफी आसान है। देखो किस तरीके से इस क्वेश्चन को हम लोगों ने डील किया है। यहाँ पर हमें पता होना चाहिए कि यहाँ पर अगर कैंटिलीवर बीम के ऊपर मास एम लगाया जाएगा तो बेसिकली इसके अंदर डिफ्लेक्शन डेल कितना आने वाला है। हम लोग बहुत अच्छे से जानते हैं इस डिफ्लेक्शन डेल के बारे में। ये डिफ्लेक्शन डेल होता है W L cube by three E I. दूसरा पॉइंट हमें पता होना चाहिए स्क्वायर क्रॉस सेक्शन के लिए ये आई हमारे पास में कितना होता है, तो हम लोग जानते हैं ये होता है A four divided by twelve. A की वैल्यू आपके पास में अवेलेबल है तो आप सबसे पहले यहाँ पर आई कैलकुलेट करोगे। ई स्टील आपके पास में अवेलेबल है, मास आपके पास में अवेलेबल है, तो आप बोल सकते हो कि जो स्टिफनेस दी जाएगी बेसिकली यहाँ से कंपेयर करके ये स्टिफनेस आएगी हमारे पास में K is equal to three E I divided by L cube. यहां से अगर स्टिफनेस, किसकी स्टिफनेस, इस बीम की स्टिफनेस अगर आपके पास में आ जाती है तो आप क्या बोल सकते हो, critical damping coefficient CC is equal to two root M K. M भी अवेलेबल है और के भी अवेलेबल है। अगर दोनों वैल्यूज आपके पास में अवेलेबल है तो आप सिर्फ यहाँ पर वैल्यूज पुट करना है, आपको अपने आप वहां पर वैल्यूज मिल जाएगी। तो क्वेश्चन को फिर से आपको समझना है कि क्वेश्चन के अंदर आपको पूछा क्या गया है और कौन सा रिजल्ट इसके लिए सूटेबल रहेगा। जैसा कि इस क्वेश्चन के अंदर आपको कैंटिलीवर बीम दी गई थी, इस कैंटिलीवर बीम में एक मास एम लगाया गया था। तो आपने क्या किया यहाँ पर, जैसे मास एम वहां पर लगाया उसके वाइब्रेशन को ऑब्जर्व किया। ये जो वाइब्रेशन है बेसिकली कैसा हो रहा है, लेटरल वाइब्रेशन हो रहा है, ट्रांसवर्स वाइब्रेशन आपको देखने को मिल रहा है। इस ट्रांसवर्स वाइब्रेशन को ऑब्जर्व करने के बाद में आपको थोड़ा सा आइडिया होना चाहिए कैंटिलीवर बीम पर अगर मास लगाया जाएगा तो किस तरह का डिफ्लेक्शन आएगा। तो आपको पता है कि डिफ्लेक्शन डील कितना होता है, W L cube divided by three E I. इसको आप जैसे कंपेयर करोगे आपको क्या मिल जाएगा यहाँ पर stiffness. Stiffness K is equal to कितना होने वाला है यहाँ पर three E I divided by L cube. एक बार आपके पास स्टिफनेस आ जाएगी तो बेसिकली आप जानते हैं सीसी कितना होता है, CC is equal to two root M K. CC represent कर रहा है क्रिटिकली डैम्प्ड कोफिशिएंट को। अगर हमसे पूछा जाता है सी तो बेसिकली यहाँ पर आ जाता है result two zeta root M K. लेकिन हमसे क्या पूछा गया यहाँ पर critical damped coefficient. Clear, thank you.
If you really like the video, please hit the like button, share the video, subscribe to our YouTube channel and press the bell icon for the latest updates. Thank you.